नमस्ते बच्चों बच्चों आज की वीडिya में हमने जो पार्ट पढ़ा था मंगलक्रेगी सेर उसे संबंदी जो है प्रशन उतर ओर वर्ड मीनिक करेंगे तो पहले हम main main जो पहले इसके जो पार्ट का वीडियो में ने बनाया तो उसमें सारे word meaning में ने दे दिया है लेकिन जो कुछ important word meaning है वो हमें फिर से देख लेते हैं जैसे अध्यान, अध्यान का मतलब होता है खोजबीन मतलब की study करना या research करना फिर है सतय, सतय का मतलब होता है तल means surface संभावना मतलब अनुमान, अनुमान लगाना मतलब possibility होना वहाँ पे और परिक्षन का आर्थ होता है जाचना, किसी चीच को examine करना फिर खगोल विज्यान, मतलब जो ग्रह नचत्रों से संबंधित विज्यान होता है उसे हम खगोल विज्यान कहते है, मतलब astronomy अब हम इस पार्ट में आए हुए कुछ प्रशन उत्तर देखते हैं अभी हमें इसमें एक वाक्य में उत्तर देना है, मतलब one sentence में answer देना है फर्स्ट है पृत्वी ग्रह के पडोसी, मतलब neighboring planet पडोसी ग्रह कौन कौन से है, तो उतर है मंगल और शुक्र, पृत्वी ग्रह के पडोसी ग्रह है फिर दूसरा है अनन्या की मा किस पत्रिका की संपादक थी तो उतर है अनन्या की मा खगोल विज्यान की पत्रिका की संपादक थी फिर थर्ड है यूनानियों ने मंगल ग्रह को क्या नाम दिया तो उत्तर है यूनानियों ने मंगल ग्रह को मार्स नाम दिया जो हम इंग्लिश में मार्स पढ़ते हैं ना मार्स प्लैनेट वो यूनानियों ने उसका नेम दिया हुआ है फिर इसके बाद अगला प्रश्ण है मंगल के वातावरण में कौन सी गैस सबसे अधीक है तो इसके उत्तर है वहाँ के जो एट्मोस्फियर वातावरण मतलब वहाँ का एट्मोस्फियर है तो प्रशन है मंगल ग्रह कैसे रंग का दिखाई देता है तो उत्तर है मंगल के लाल रंग का दिखाई देता है क्यों दिखाई देता है क्योंकि मंगल के अट्मोस्पेर में आइरन ओक्साइड है तो उत्तर है मंगल की धूल में आइरन ओक्साइड का खनीच बहुत अधिक म तो उतर है वैज्दानिक यह पता लगाने के कोशिश कर रहे हैं कि क्या पृत्वी की सतर है मंगल ग्रह पर भी जीवन मतलब वहाँ पर भी लाई पॉसिवल है संभव है मंगल ग्रह पर काई जैसी वनस्पती काई जो होता है वच्छो उसे हम कहते हैं मॉस जिसा काई मौस या फिर हम इसे लाइचन है यह मौस या लाइचन बोलते हैं यह जो होती है वनस्पति मतलब एक तरह का प्लांट होता है जो कि पत्थर और मिट्टी जो मॉइस्ट वाली जो चीजें होती है जो देखा होगा नदी समुझ के किनारे जो स्टोंस में ग्रीन ग्रीन कलर की लग जाती है उसे हम काई या कौस कहते हैं उस टाइब की वनस्पति और निमने कोटी के जीव जहनतु होने की खोच चल रही है मतलब यह अभी वहां पे उसके रिसर्च चल रही है कि मार्स में मिलेंगे फिर इसके बाद नेक्स्ट विश्यन है अगला प्रशन है मंगल ग् ग्रह प्रित्वी की तुलना में सूरी के चकर कम गती से लगाता है मतलब मंगल ग्रह जो है उसका रिवल्यूशन जो सन के चारो तरफ होगा वो नाम प्रित्वी से थोड़ा स्लोर है धीरे चलता है इसलिए दोनों ग्रह 15 से 17 सालों के बाद ही एक दूसरे के नजदीक आते हैं तो हमें देखना इतना संभव नहीं है बहुत आसानी से हम नहीं देख पाते के वर 15 से 17 साल के बाद ही हम जब एक दूसर होंगे आर्थ और मास तभी हम देख पाएंगे इसके बाद नेक्स क्रिशन है अब हमें 30 से 35 शब्दों में उसका उतर देना है 30 to 35 वर्ड्स में थोड़ा सा long answer question तो इसका जो प्रशन है वो क्या है मंगल ग्रह और प्रिथवी की दो समानता हैं और दो विशे असमानता बतानी हैं similarities क्या है यानि कि दो समानता हैं और उसकी difference यानि दो असमानता हैं तो उतर है मंगल ग्रह और प्रिथवी ग्रह की दो समानता हैं यानि जो similarities है, जो दोनों की क्या है, दोनों पर ही पत्थर, घाटिया और पहाड है, फिर है दोनों ही ग्रह सूरी के चकर लगाते हैं, अब इन में difference क्या है, मंगल ग्रह सूरी का एक चकर 687 डेज में पूरा करता है, तो वहाँ एक साल जो होगा, मतलब जितने दिन में सूरी का चकर येयर होता है ये जैसे अर्थ 365 लगाती ही तो अर्थ का वन येर जनी होता है मंगल में अब प्रिधवी जो है सुरी का चक्कर 365 दिन 6 घंटे और 9 मिनट में पूरा करती है तो वहां पे एक साल 365 दिन 6 घंटे और 9 मिनट का होता है या फिर आप 365 डेज एप्रोक्सिमेट लिख स बॉँक्त लेक्तन हैं तो फिर है दोने मंगल का आकार पृतिवी से छोटा है इसलोड़ सके माइन के करीब व्यास दाइमेटर से दो गुना बड़ी है मतला अर्थ का साइज जो है मंगल से डबल है उसका डायमीटर मतला फ्यास इसके बाद नेक्स क्यूशन है भारत की सबसे बड़ी उपलब्धी मार्स ओर्बिट mission मॊम के बारे में लिखuchidamnsupportant question हो सकता है कि जो हम भारत ने अपना जो mission 2013 में मौम चलाय था उसके बारे में हमें लिखना है तो भारत ने मार्स ओर्बिट mission मौम के तहत 5 नौंबर 2013 को श्री हरिकोटा से करिब सबसे कम लागत में तैयार अपना उपग्रह लियान फिर मंगल लियान 24 सितंबर 2014 को 2014 को मंगल ग्रह पर पहुचने में सफल रहा वो पांश नमबर 2013 को छोड़ा गया वह एक साल बाद 24 सितंबर 2014 को मंगल पर पहुचा फिर भारत की एक मात्र भारत ही ऐसा देश है जो पहले ही प्रयास में मतलब फर्स्ट अटेम्प में मंगल ग्रह तक अपना उपर ग्रह है पहुचाने में सफल रहा तो यह थे कुछ important प्रश्ण उत्तर के notes अब अपनी textbook में जो प्रश्ण उत्तर हो गया है आप कुछ और प्रश्ण देखते हैं जैसे यहाँ पर MCQ टैप के जो questions है यहाँ पर हमें correct option choose करना है पहला क्या है मंगल को सूरी का चक्र लगाने में कितने दिन लगते हैं तो उत्तर है 687 डेज फिर है इन में से क्या प्रित्वी और मंगल दोनों ग्रहों पर है मतलब कौन सी common चीज है जो अर्थ और मार्स दोनों में है तो answer है घाटियां और पहा फिर इसके बाद जो थर्ड वाला question है तो इसमें third में क्या है हाल ही में किन देशों ने मंगल यान भेजे है मतलब मार्स के study के लिए किस किस ने satellite भेजे है तो इसका उतर है अभी current में हाल ही में मतलब अभी current में भारत यूरोप और अमेरिका अमेरिका का एक है अभी यूरो यान ने सबसे पहले मंगल की सतह से चित्र लिये मतलब किसने सबसे पहले मंगल ग्रह के pictures निकाले तो इसका उतर है मेरियन 4 यह जो मेरियन 4 है यह अमेरिका ने भेजा था इसने सबसे पहले मंगल ग्रह की सतह के मतलब उसके surface का picture लिया था फिर इसके पास कुछ यह जैसे उ दूसरा इसका बनेगा नजदीक और ये बन जाएगा आयरन मतलब लोहा या आयरन ये बनेगा अपना वैज्यानिक इसका हो जाएगा अंतरिक्ष अंतरिक्ष मतलब होता है स्पेस ये बन जाएगा वायू मंडल वायू मंडल इसके बाद हमें राइट सेनोनिम्स मतलब हमें समानार्थक या परियाई वाची से मिनिंग वाले वर्ड लिखना है समानार्थक सेनोनिम्स मतलब पेज, पेज को बोलेंगे पन्ना याने पेज, सूर्य को हम लिख सकते हैं, रवी, सूरज, बहुत सारे होते हैं, आप कोई एक लर्ण कर सकते हैं, फिर पृत्वी मतलब अर्थ को हम लिख सकते हैं, धरा, धर्ती, भू भी लिख सकते हैं, नस्दीक मतलब होता है पास, मतलब वजन मतलब होता है भार या वेट या मास फिर हवा मतलब वायू और पवन भी लिख सकते हैं दोस्त को हम मित्र लग सकते हैं सखा लिख सकते हैं पत्थर मतलब होता है पाशान मतलब स्टोन या फिर पाहन भी लिख सकते हैं पाहन या पाशान पत्थर को मानाव को मनुश्य चित्र मतलब होता है अपनी छवी या फोटो तो इसको हम छवी लिख सकते हैं और इसको हम फोटो भी लिख सकते हैं बहुत सारे इसको जो भी आपको easy लेगे चित्र मतलब फोटो या फिर हम इसको लिख सकते हैं तस्वीर तस्वीर भी बोल सकते हैं फोटो, तस्वीर, पिक्चर, छवी, छाया, चित्र कोई भी easy word आप इसमें लिख सकते हैं फिर इसके बाद है ये तो आपको पार्ट से छाट के लिखना है ये जो कारक शब्द है यहाँ पे जैसे ये कारक जो दिये हुए है इससे हमें वाक्य को पूरा करना है तो कारक या cases आपने पड़े हैं तो जैसे गरिमा के लिए फल ले आओ तो पहला क्या हो गया ये के लिए फिर दूसरा कहानियों की एक पुस्तक मुझे भी चाहिए तो दूसरे में क्या आएगा की मंगल को मार्स भी कहते हैं तो थर्ड ओप्शन में मार्स मंगल पर जीवन की संभावना है याने की लाइप कहां पॉसिवल है मार्स पे तो ये फोर्थ वाला फिर मंगल सूर्य से अधिक दूर है तो यहाँ पर कौन सा कारक आएगा से फिर माला और आसिफ ने अध्यापिका से सब के मन की बात कही तो यहाँ पर लास्ट वाला आजाएगा ने आपने पढ़ा हो ना करता जो है उसके साथ लगता है करता ने कर्म को करंट से संपरदान के लिए अपादान से और मे पर अधिकिए सब संपूधन आपने पढ़े है ना उसी तरह माला और आसिफ यहाँ पर दो नाम है माला और आसिफ इसलिए यहाँ पर क्या आया है ने और डिस्टेंस या ने की यहाँ पर बताया है से मतलब फ्रॉम के लिए से यूज हुआ तो यह आपकी सारे exercise हो जोगी है मंगल ग्रह की सेर के लिए आप इसे पढ़िए और समझे और इस पार्थ परिचे का जो वीडियो है उसकी लिंक में मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दोंगी आप उसे भी पढ़ सकते हैं पर मिलेंगे आपको एक नए वीडियो में तेक केर बापये